चलिए सब लोग अपना कैमरा ऑन करो। ओके, सब लोग अपना कंपाइलर निकालिए और कैमरा ऑन कीजिए फटाफट से। ठीक है, तो हम लोग पेमेंट स्ट्रीम किए, interest rate, force of interest और टाइम वैल्यू ऑफ मनी। कल क्लास थ्री था, आज क्लास फोर है। ठीक है, तो आज हम लोग सम्स करेंगे। एक जन लिख रहा है सर प्रेजेंट, हाँ ठीक है, what is this. तो हम्म आज हम लोग सम्स करेंगे। बुकलेट टू निकालो। पहला वाला जो बुकलेट है वो थ्योरी बुकलेट है, ठीक है, तो बुकलेट टू निकालो तुम लोग सब।
सर हम कह रहे थे कि प्रेजेंट कर दीजिए स्क्रीन इजी दिख रहा है।
ओ प्रेजेंट स्क्रीन, क्या वो बोल रहा है स्क्रीन प्रेजेंट कर दीजिए। अच्छा
हमको लगा अटेंडेंस दे रहा है।
सर वो एक कंफ्यूजन था पिछले लास्ट हम आपने जो क्वेश्चंस दिया था, एक वो क्वेश्चन 19 और 20 में, अ, वो जब ई पावर का हम लोग जो इंटीग्रेशन डालते हैं उसमें वो टी टू जीरो टू कभी कभार आपका होता है टी टू टेन, कभी कभार होता है, you know, से
हाँ बोलो। हम्म ठीक है, आज करेंगे, आज करेंगे, आज करेंगे, don't worry.
Confusion.
हम्म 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 ठीक है, तो चलिए स्टार्ट किया जाए। बुकलेट टू क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, अब ये जो क्वेश्चन है ना तेरह नंबर का है और ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, force of interest delta t is a function of time and at any time t measured in years is given by the formula delta t हम लोग को दे दिया है। Derive and simplify as far as possible expressions for VT. उसको बुलाओ लास्ट बेंच, तुम इधर आके बैठो। हाँ, derive and simplify expressions for VT where VT is the present value of a unit sum of money due at time t. तो हम लोग को वीटी के लिए एक्सप्रेशंस बनाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जीरो, टी और फाइव। ठीक है, ये आपका है कंपाइलर।
तो ऐसे इस तरफ कर दो, तुम उधर बैठ जाओ। ये आपका है कंपाइलर, देखिए आपको मिला होगा, रंग बिरंगा किताब है, ठीक है, ब्लू रंग का है। ब्लू को हिंदी में क्या बोलते हैं?
नीला।
नहीं,
आसमान।
आसमानी, हाँ। और नारंगी क्या होता है?
ऑरेंज।
पक्का?
हाँ।
ठीक है, तो इसको सॉल्व करो तो v zero to t is equal to क्या होगा बताइए?
Exponential
Exponential minus integration zero to t point zero four plus point zero two s whole into ds, क्योंकि लिमिट्स में अपना क्या है t, ठीक है। तो this is equal to what? Exponential minus point zero four t minus
Point zero one
point zero one t square.
T
अब इसके बाद में फिर हम लोग को करना है, ठीक है,
सर वहाँ पे टी टी होगा ना टी एस के जगह ऊपर।
नहीं क्योंकि लिमिट्स में टी था तो बोल के हम लोग यहाँ पर एस लिख के डीएस लिख दिए, ठीक है।
अच्छा।
कोई भी अगर मेरा गलती हो तो तुम लोगों को बोल देना, ठीक है। So now v zero to t is what? V zero to five into v five to
ten ten T five
five to ten. Five डालिए ऊपर वाले में, और v five to T कैसे निकालेंगे? E to the power minus point zero five t minus five. Sir ये समझ में नहीं आया, सॉरी, ये समझने का चीज है। टाइम पीरियड क्या है? टी से फाइव, टाइम टी पे जो पेमेंट है उसको फाइव पे लेके आ रहे हैं। What is the difference? T minus five और कांस्टेंट है, और पाँच परसेंट का मेरा फोर्स ऑफ इंटरेस्ट है, तो e to the power minus point zero five t minus five, ठीक है ना। सॉल्व करिए इसको, और इसके पहले भी कुछ आएगा। फाइनल एक्सप्रेशन क्या आ रही है बताएँगे सभी बच्चे।
E to the power minus point zero five t minus point
E to the power minus
zero point zero five t
0.05 T
minus zero point two.
Minus 0.2। तुम्हारा क्या आ रहा है?
E to the power minus 0.7 minus 0.05 t.
तुम्हारा क्या आ रहा है?
Minus zero point zero.
तुम्हारा ये आ रहा है माइनस 0.2 होगा, चेक करो सब लोग। <coughs> अब देखो इसके बाद में क्या बोल रहा है, calculate the present value of 1000 due at the end of 17 years. तो हम लोग क्या निकालेंगे, वी 0 टू 17, मतलब दूसरे वाले में 17 डालेंगे, ठीक है। एक सेकेंड रुक जाना। Rate of interest per annum convertible monthly implied by the transaction in part 2A। तो बोलने का मतलब ये है, पहले ये निकालो, ये कितना आ रहा है आपका, आया पहला वाला। मैंने आपको प्रॉब्लम कहां पर आ रहा है बोलिए, जैसे इंटीग्रेशन में which part you are facing the problem.
Integration में नहीं हो रहा मेरे को, पूरा हौच-पौच हो गया फर्स्ट चैप्टर।
नहीं ठीक है, हॉच-पॉच हो गया, अभी आज उसको अलग-अलग कर देंगे। नहीं, हॉच-पॉच को अलग-अलग कर देंगे, बोलिए।
हाँ, मेरे को दोनों चैप्टर में फुल कंफ्यूजन है।
ठीक है, ठीक है। V zero to seventeen में e to the power minus point zero five into seventeen minus point two, तो बताओ कितना आ रहा है ये?
Point three four nine.
Thirty four point nine nine.
30,
Point thirty four point nine nine percent.
इसका आंसर पॉइंट में बताओ,
मतलब four nine nine zero point three four nine
Point three four nine nine.
point three four Nine nine, ठीक है।
nine nine.
तो अब हम लोग कितना वैल्यू था हमारा, 1000 ना, तो 1000 को अगर हम लोग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, 349.9, हाँ कि ना, 349.9, ठीक है।
इसके बाद में देखो हम लोग को क्या बोलता है, हम लोग को बोल रहा है the calculate the rate of interest per annum convertible monthly, मतलब आई ट्वेल्व निकालने बोल रहा है। तो 349 था ना, 349.9, इसको अब हम लोग को अक्यूमुलेट करना है 17 साल। 1 plus I twelve by twelve whole to the power twelve into 17, क्योंकि 1 plus I twelve by twelve whole to the power twelve क्या होता है, एक साल का इंटू 17 कर रहे हैं तो क्या आएगा, this is equal to what, 1000।
सत्रह
इसको सॉल्व करिए, यहां से क्या निकलेगा मेरा I twelve, 1 plus I is क्या, एक साल का accumulation factor, 1 plus I twelve by twelve whole to the power twelve क्या हो जाएगा, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर। ठीक है, यहां से आई ट्वेल्व प्लीज सॉल्व करिए, जो कैलकुलेशंस करने बोल रहा हूं वो सब सॉल्व। <coughs>
सर एक डाउट था इसमें, अ, पहला पार्ट जो था
हम्म
Zero point zero six
जिसमें डिराइव और simplify कर रहे थे, उसमें जीरो, टी जीरो से फाइव है तो हमें वो जीरो से T minus five, five minus T नहीं लेना चाहिए इंटीग्रेशन में?
हम्म We zero से फाइव है बोल के
हाँ, जीरो से फाइव है ना टी आपका, तो फाइव माइनस टी नहीं लेंगे सिंप्लीफाई करते समय एक्सप्रेशन में?
कहां बोल रहे हैं आप, दूसरा वाला में,
हाँ, जो पहला पार्ट था, पहला पार्ट था इसका,
पहला पार्ट में पहला पार्ट की दूसरा पार्ट?
हाँ, first part, first part zero, zero comma five में
नहीं, टी का ये रेंज है कि अगर ये वैल्यूज रहेगा टी का तो मेरा इंटर, डेल्टा टी का फंक्शन ये रहेगा।
सीधा जीरो से टी ले, ओके, फाइव माइनस टी,
टाइम टी पर जो पेमेंट हो रहा है उसको जीरो पर ला रहे हैं।
हाँ ठीक है, हमने टी माइनस फाइव ले लिया था ना
आई ट्वेल्व कितना आ रहा है बोलिए,
Zero point zero six one
point zero six one.
point
zero six one nine
point zero six one nine. A continuous payment stream, वो थोड़ा खिसक गया है। A continuous payment stream is received at the rate of this, तो मतलब मेरे को रोट ही दे दिया है, यस और नो बोलो ना।
Yes.
हाँ, मेरे को रोट ही दे दिया है, कितना दिया है, ten e to the power
Zero point zero one.
point zero one t units per annum between t is equal to six and ten. हमको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे टाइम सिक्स पे, और फिर हम लोग निकालेंगे सिक्स से जीरो पे। तो सबसे पहले समझना present value at time six, ध्यान से देखो, इंटीग्रेट करेंगे कहां से कहां तक, छह से दस, ठीक है। रो टी मेरे को दे दिया ten e to the power point zero one t exponential minus time t पर जो पेमेंट हो रहा है उसको कहां पर लाएंगे, सिक्स पर। और हम लोग का डेल्टा टी क्या दिया हुआ है, डेल्टा टी क्या दिया हुआ है, point zero five D S whole into D T, ठीक है। सॉल्व करिए इसको। ये क्या है, ये है मेरा डिस्काउंटिंग फैक्टर, ये है मेरा पेमेंट, ठीक है। और ऐसा एक नहीं अनेक पेमेंट होगा, कहां से कहां तक, six to ten. So summing over the present values of all the payments that are happening between six to ten, ठीक है। तो अब इसको देखो सॉल्व कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। दस आ जाएगा बाहर, छह से दस e to the power point zero one t e to the power minus point zero five t minus six d t, तो क्या आ जाएगा, ten integration six to ten e to the power minus point zero four t e to the power zero point three d t. अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या बोल सकता हूं, ten e to the power zero point three बाहर, integration six to ten e to the power minus point zero four t d t, ठीक है ना, हाँ कि ना। So this is equal to ten e to the power zero point three, ठीक है, e to the power minus point zero four t by minus point zero four, छह से दस, सॉल्व करिए अब इसको, पहले दस डालेंगे minus ten e to the power zero point three by minus point zero four e to the power minus point zero four into ten minus e to the power minus point zero four into six. इसको पूरा अच्छे से सॉल्व करिए।
Thirty nine point two four nine seven.
फिर इसका हम लोग को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, v zero to six से। और v zero to six कैसे निकालेंगे, दूसरा वाला जो एक्सप्रेशन आया था उसमें सिक्स डाल के, दूसरा वाला जो एक्सप्रेशन आया था उसमें सिक्स डाल के v zero to six निकलेगा। Present value at time six को v zero to six से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके क्या आएगा, present value at time zero. ठीक है, सॉल्व करिए।
Twenty three point eight zero six.
हाँ
Twenty three point eight zero six.
करो तुम लोग सब। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री क्लास वर्क है, चलो सब लोग चालू करो। कल हम लोग असाइनमेंट बुक कर रहे थे, आज हम लोग कंपाइलर कर रहे हैं।
अच्छा हाँ। किसमें पहले पुट करना पड़ता है?
अच्छा वो
इसको करने को
वो जो सेवेंटीन वो वाला है ना, जिसमें हमने सेवेंटीन पुट किया था।
हाँ।
इसके आगे भी सब,
तुम भी इंटू
इसके आगे ज़ीरो से सिक्स होता है।
V zero to six निकालना है फिर उसको मल्टीप्लाई करना है।
अरे क्योंकि हम इधर पॉइंट नहीं डाला।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, कितना आ रहा है इसका आंसर? कैलकुलेशन तो बेटा कैलकुलेटर पे करना पड़ेगा।
ये हो गया इसका आंसर is thirty nine point
हाँ, फिर आप we zero to six निकालो और उसको मल्टीप्लाई करो। <coughs>
V zero to six ऐसे मल्टीप्लाई करना है।
हाँ,
Twenty three point eight zero six one.
हम्म,
Twenty three point eight zero six one.
Twenty three point
Eight zero six one.
Eight zero आ रहा है, ट्वेंटी थ्री पॉइंट समथिंग आ रहा है, तो ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, नया टाइप का क्वेश्चन है। The force of interest is given, calculate the amount to which one thousand will have accumulated at time seven if it is invested at time three. So one thousand into a three to seven, yes और नो? हाँ, तो थ्री टू सेवन को ब्रेक करना पड़ेगा। A three to five into A five to seven, तो ए थ्री टू फाइव निकालो सबसे पहले। ई एक्स पी जहाँ से जहाँ तक लेके जाना है, टाइम थ्री का पेमेंट को फाइव पे लेके जाना है। Point zero four plus point double zero three T square whole into D T, ठीक है। And A five to seven कैसे निकलेगा? E X P integration time five पे जो पेमेंट है उसको सेवन पे लेके जाना है, point zero one plus point zero three T whole into D T. इन दोनों को सॉल्व करके आंसर निकालिए। सॉल्व करो, होगा। अच्छा, ई एक्स पी इंटीग्रेशन है तो नेट में कर सकते हैं, नेट में कर सकते हैं, ठीक है, सॉल्व करिए, होगा।
अच्छा मैं ये टी क्यों कर रहा हूँ?
हाँ आंसर किधर है?
क्या है?
जैसे एक तो हम तुम लोग को सॉल्व करके दिखाता है। अब जैसे ये वाला है तो ये कैसे सॉल्व होगा? E X P point zero one का क्या हो जाएगा? पॉइंट जीरो वन टी, तो into seven minus five plus point zero three by two, T square by two होगा ना, तो सेवन स्क्वायर माइनस, ठीक है, सॉल्व कर लीजिए और ये पूरा ई के पावर में चला जाएगा।
Five square.
ठीक है, तुम
Sir answer one eight five eight point nine.
off, हाँ क्या आ रहा है answer?
One eight five eight point five eight.
one eight नहीं आ रहा है तुम्हारा, ये तो मुंह बना रही तेरा आंसर में।
One
One seven four seven आ रहा है।
one seven one seven four
one seven,
Four seven point
Four seven point one
तब तुम Answer बोला ना वन एट, ऐसे मुंह बना रही थी।
one seven.
No, how is it possible?
अच्छा।
Check कर उसको, ठीक है, तो उससे गलती हो गई तो तुम ऐसे मुंह बनाओगी क्या?
अभी नहीं नहीं सोच रही थी आप गलत।
कोई मैट लाया है? तो मैट नहीं है इस चीज ना देता हूं मैं क्या कहने से, ठीक है। एक नोट लिखो, लिखो note on payment stream AV formula.
ठीक है, हिंदी में लिखवाएँ, इजी रहेगा तुम लोग को। लिखो, note on payment stream AV formula. Hindi में लिखना, रो टी को पेमेंट की तरह सोचो, full stop. Payment at time T, ठीक है, रो टी को पेमेंट की तरह सोचो, payment at time T, full stop. Time T से जीरो पे लाना है, सो, ए, ए, sorry, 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 time T से बी पे लेके जाना है। यहां पर वो डायग्राम बना लेना ताकि इजी रहेगा। ए बी, ये टी और ये यहां से यहां। रो टी को पेमेंट की तरह सोचो, payment at time T, time T से बी पे लेके जाना है, ठीक है, फुल स्टॉप। लिखा तुम लोग, क्या लिखी तुम? टाइम टी से बी पे लेके जाना है, ठीक है। EXP integration T to B delta S D S is AF from T to B, ठीक है, फुल स्टॉप। पेमेंट कंटिन्यूअस हो रहा है बोल के, पेमेंट कंटिन्यूअस हो रहा है बोल के integration we are doing, payment continuous हो रहा है बोल के integration we are doing. Integration signifies summing over all AVs at time B.
<coughs> समझ गया आप? Integration signifies summing over all AVs at time B. अब ये सोचो प्रेजेंट वैल्यू के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, सोचो एक बार। रो टी को पेमेंट की तरह सोचो, payment at time T, time T से ए पे लेके आ रहे हैं, EXP minus A to T, delta S D S is the discount factor from time T to A. Payment continuous हो रहा है बोल के integration we are doing. Integration signifies summing over all the present values at time A. ठीक है ना, उसका लिखना नहीं है, बस एक नोट लिखवा दिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 6 अभी हम लोग करेंगे। फोर्स ऑफ इंटरेस्ट हम लोग को दे दिया है, डेल्टा टी क्या दिया है, A plus B T. Solve करो पहले तुम लोग, 2 मिनट क्लास वर्क है, पहले तुम लोग ट्राई करो सॉल्व करने का। चलो स्टार्ट करो।
Nine zero.
क्या आएगा five zero by क्या आएगा five zero by
तेरह तारीख को हम लोग वो करें नहीं आएँगे क्या है
plus
sir?
चलो आओ। Force of interest is a function of time and at time t measured in years, where a and b are constant and amount of 45 invested time 0 accumulates to 55 at time 5, 120 at time 10. क्या बोली तुम अभी, क्या बक रही है?
क्या?
45 exponential integration 0 to 5 है ना,
A plus B
a plus bt dt is equal to what?
Fifty five.
45 exponential integration 0 to 10 a plus bt dt is equal to what?
One twenty.
ठीक है, बोलो ना। हाँ
हाँ।
चलो इसको सॉल्व करना है अब हम लोग को। तो 45 exponential at plus bt square by 2 0 to 5 is equal to 55। Exponential को औकात में कैसे लाएगा? लॉग लेके, नहीं तो बहुत परेशान करेगा। सो, हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्या? देखो तो अब देखो एक स्टेप जंप कर रहे हैं, दो तीन स्टेप जंप कर रहे हैं। L N 55 by 45 is equal to 5a plus
Twenty five by two.
12.5 b, माने 25b by 2 which is 12.5b।
B.
ठीक है, सिमिलरली दूसरा वाला करो और दो साइमल्टेनियस इक्वेशन है ना, सॉल्व करो। साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करना क्लास 6, हाँ 5 नहीं 6, देखी नहीं दीदी।
आया पॉइंट जीरो टू टी और ये आया माइनस पॉइंट जीरो।
सर एक ट्रिवियल सा क्वेश्चन है इसमें, ये सारा चीज हम लोग को वर्ड में पूरा ऐसे स्टेप तक सिखाना।
हाँ आपको टेंशन नहीं लेना है, वर्ड पे पूरा हम लोग सिखाएँगे एकदम। अभी आप पेन और पेपर पे करते जाइए बस एकदम। हुआ तेरे कितना आंसर आ रहा है लास्ट बेंच?
ए का आ रहा है माइनस जीरो पॉइंट
Zero one seven eight one और बी का zero point zero
ए का आ रहा है minus zero point
zero one seven eight one
Zero seven.
zero one seven eight one और बी का
zero point zero two three one eight
zero point zero two three One eight.
one eight.
शनिवार को क्लास है, ठीक है? हाँ क्या है शनिवार को, बोलो, सोचो, कुछ तो निकल के आएगा। सोरानो जलसा, प्लीज प्लीज डोंट टॉक, फर्जी। ए बी का वैल्यू निकालने सम खत्म नहीं हुआ है। Calculate the constant force of interest per annum that would give rise to the same accumulation. सुनो ये कैसे करेंगे? Exponential integration 0 to 10 a plus B T D T है ना, this is equal to e to the power 10 delta. यहां से डेल्टा सॉल्व करना है, माने समझा? ए प्लस बी टी से जो अक्यूमुलेशन आ रहा है 10 डेल्टा से भी सेम आना चाहिए। माने अगर कांस्टेंट डेल्टा हो, जैसे समझो हम बोल रहे हैं कोई साल 12% है, कोई साल 11% है, कोई साल 13% है, बोले कांस्टेंट कितना आएगा 10 साल में ये बताओ, ठीक है?
वन ट्वेंटी दस साल में एक्यूमुलेट हुआ, प्रेजेंट वैल्यू फोर्टी फाइव है,
हाँ, 120 by 45 is equal to e to the power 10 delta, वैसे भी कर सकते हैं। हाँ गुड, वो, वो ज्यादा बेटर रहेगा।
वन जीरो नाइन एट
Good, very good. 120 by 45, very good.
समझ नहीं आया आप क्या कह रहे हो।
120 एवी है, 45 पीवी है, तुमको 120 बाय 45 करेंगे तो भी सेम आंसर आएगा। क्वेश्चन 3 का calculate the constant rate of discount per annum convertible monthly which would lead to the same accumulation. ऐसा कुछ नहीं है, आपको क्या इक्वेशन बनाना है, जो ए थ्री टू सेवन आ रहा है is equal to 1 by 1 minus D twelve by twelve whole to the power 48।
Delta का वैल्यू नहीं आया।
What
ऊपर वाली साइड का nine point eight.
Delta का आंसर कितना आ रहा है?
Zero point nine
zero point
zero nine eight
zero nine eight eight.
zero nine Eight zero.
Eight zero eight.
कौन सा सम है ये?
अरे ये 3 का पार्ट 2 है।
अब तुम लोगों को करना है question number 8 9 10 class work में, चालू करो,
हाँ सर।
चालू करिए क्वेश्चन नंबर 8 9 10।
अरे ऊपर कुछ लिखे थे।
हम्म।
अरे हाँ वो लिखा है ना
थ्री पार्ट
यही तो लिखे थे।
नीचे करके क्या लिखे थे?
नहीं थ्री पार्ट
वो इंटीग्रेशन जीरो टू टेन।
अरे थ्री पार्ट
डी नाइन
हाँ तो राइट राइट।
साल भर का भी नहीं है।
इसका फॉर्मूला याद है।
क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, an investor is considering two investments. One is a 91 day deposit which pays a rate of interest of 4%. The second is a treasury bill. Calculate the annual simple rate of discount from the treasury bill if both investments are to provide the same effective rate of return. बहुत सिंपल है, ठीक है। इसका रिडेम्पशन वैल्यू 100 मान लो, ठीक है, परचेज प्राइस एक्स मान लो। तो बोलने का मतलब क्या, 91 डे डिपॉजिट है ना, तो x into 1.04 to the power 91 by 365 is what, 100। तो यहाँ से तुम लोग का x आ जाएगा। और फिर सेम करो, पहले x निकालो।
Ninety nine point zero two seven
hmm,
X ninety nine point zero two seven.
99 आ रहा है, 99.02।
Seven.
अब हम लोग को बोला है annual simple rate of discount ना, सो 99.027 is equal to 100 1 minus 91 by 365 into D. अब यहाँ से डी सॉल्व कर लीजिए। क्लियर? ये हम लोग ऐसे अज्यूम कर सकते हैं, let the face value be 100, तो परचेज प्राइस निकाल लिया और फिर उस पर वैसे करके हम लोग कर, कर सकते हैं। 1 माइनस एन डी होता है ना, सॉल्व करिए यहाँ से डी कितना आ रहा है।
सर जैसे हम लोग को फर्स्ट इन्वेस्टमेंट में बोला नाइन्टी वन डे है, सेकंड में कुछ बोला नहीं, तो हम मान लेंगे वो नाइन्टी वन डेज के लिए।
बाबू 91 डेज का ही तो पूछ रहे तेरे से।
सर जैसे लिखा one is a ninety one day deposit और फिर लिखा the second is a treasury bill.
नहीं वो सेम है, सेम है,
Same ही मान
सर हम जब फर्स्ट टाइम ये वाला कर रहे थे तब हमने हमने किया था one point four one point zero four raise to the power of ninety one by three sixty five और उसको इक्वल कर दिया था हमने one minus ninety one by three sixty five into D, तो इससे बार बार आंसर गलत आ रहा है।
1 बाय होगा ना बेटा,
पावर में माइनस
वन उससे भी गलत आया, दोनों से करके देखा मैंने, दोनों से गलत आया।
नहीं नहीं गलत नहीं आएगा,
दो बार माइनस में आंसर आ रहा है।
ये करना पड़ेगा। 1.04 to the power 91 by 365 is equal to 1 by 1 minus 91 by 365 into D. यहाँ से आंसर आ जाएगा।
यही यही किया।
सर ऐसे किया था बट नाइन्टी वन नहीं लिया था इसलिए मेरा वो अलग हो रहा था हमेशा।
हाँ इससे बेटा आंसर आएगा, यही किए थे बोलने से नहीं होगा, इसी से आंसर आएगा। कितना आ रहा है डी का वैल्यू?
Zero point zero three nine zero.
Question number 9 करिए। क्वेश्चन नंबर 9 कैसे होगा? The annual rate of discount per annum convertible quarterly, मतलब डी फोर दे दिया है, डी फोर दे दिया है 8%, निकालिए डेल्टा। तो कैसे करेंगे बोलना? 1 minus D four by four whole to the power 4 is e to the power minus delta. फिर डेल्टा के बाद में बोला है equivalent effective rate of interest, same करेंगे, is equal to 1 plus I to the power minus 1। Equivalent nominal rate of discount per annum convertible monthly, same करेंगे, 1 minus D twelve by twelve whole to the power 12। निकालो ये वाला, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टेन ट्राई करो, हो जाएगा। चलिए करिए, होगा होगा, कम ऑन कम ऑन। कागज की सियाही की है तूने जाना।
डेल्टा का वैल्यू zero point zero eight zero eight है।
व्हाट?
डेल्टा का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट है।
करो पहले सारा। बात करो। कितना आ रहा है? डी ट्वेल्व का वैल्यू कितना आ रहा है?
Zero point zero eight zero
कोई बात नहीं, zero point zero eight zero five three.
five three nine Nine.
अब क्वेश्चन नंबर टेन खुद से ट्राई करो।
क्या है?
ये क्या है?
इसका ऊपर है।
हाँ eight zero
two point
one nine
four.
सो जाओ
Nine
रोटी बनाई।
ये
हाँ।
ये अपना
हाँ।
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 अप्रोक्सीमेटली
क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा। आज घर में जाके थोड़ा सा क्लास देखने के लिए देंगे, देख के आएगा नेक्स्ट क्लास, ठीक है? एनवीटी का एक दो तो क्लास देंगे देखने के लिए। और सैटरडे को तुम लोग का थोड़ा लेट क्लास रखेंगे ताकि वो वाला दिन भी तुम लोग को थोड़ा मिले क्लास देखने के लिए। फांकीबाजी नहीं मानना है। कल बुआ आएगी, दीदी लोग आएगी राखी बांधने, तो ये नहीं कि पूरा दिन बरबंडी मारन, गलत। सुबह छह बजे राखी बांधने आएगी क्या बुआ? नहीं। कितना बजे आती है बुआ? तुम लोग जाते हो? हाँ। कितना बजे?
दिन में।
शाम को ना,
मेरा फुल डे है।
फुल डे राखी चलेगा,
मेरा राखी नहीं।
ठीक है,
हो जाएगा सर।
हो जाएगा ना। तो फुल डे मतलब क्या, पहले तुम जाओगी फिर मतलब ऐसे, अभी तो शादी नहीं हुआ तो फुल डे है, तो फिर तो मैनेज कैसे करोगी पीहर और ससुराल दोनों? ये सब हम लोग को थोड़ा एक्सपीरियंस है ऐसा, मतलब इसे कोऑर्डिनेट करना पड़ता है, ठीक है। एनबीटी का दो तीन तो क्लास देंगे, वो देख के, और शनिवार को शाम को क्लास रखेंगे, तो क्या होगा कि तुम लोग को वो वाला दिन पूरा मिल जाएगा, ठीक है। Delta T, derive and simplify as far as possible expressions for VT, where VT is the present value of a unit sum of money due at time t. Calculate the present value of 5000 due at the end of 15 years. हाँ, तो सबसे पहले VT का एक्सप्रेशन बनाने बोला है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। 0 T 9, ठीक है, तो इसका कैसे होगा बताना, 0 T 9 का कैसे करेंगे बोलो,
एक्सपोनेंशियल माइनस
VT के लिए बोला है ना, हाँ, तो ये XP minus time 0 पे लाएँगे, टाइम टी पर जो पेमेंट हो रहा है point zero three plus point zero one S whole into D S, E to the power minus point zero three T minus point double zero five T square.
हाँ। D
फिर उसके बाद में 9 से आगे के लिए कैसे करेंगे, t greater than equal to 9, तो e to the power minus point zero six into बोलो Excellent T minus 9, ठीक है, v zero to nine, और v zero to nine कैसे निकालेंगे, ऊपर वाले एक्सप्रेशन में 9 डाल के।
nine minus T. Nine
सॉल्व करिए इसको और बताइए ये कितना आ रहा है।
ये आ रहा है zero point five zero nine one five six.
ऊपर वाले एक्सप्रेशन में 9 डालिए। तनीषा मित्रा ने दिया है जवाब e to the power minus point zero nine T minus point double zero five T square plus zero point five four. सबसे तेज जवाब। अरे वो होता है ना उसमें केबीसी में
minus zero point zero six T minus zero point one three five.
क्या
टी स्क्वायर भैया कैसे आएगा?
Sir कहाँ से आ गया टी स्क्वायर में तो नाइन पुट कर दिए ना।
क्योंकि नाइन बैठा देंगे तो टी स्क्वायर तो हट जाएगा।
गलत है तनीषा मित्रा, नालायक, कुछ भी आंसर पोस्ट हो रहा है।
मेरा E to the power minus zero point zero six T plus
पैसे हार गई।
E to the power
Minus zero point zero six T Plus zero point one three
ये
Minus
minus zero point one three नहीं माइनस बोले थे वही।
अभी तुम प्लस बोली थी, Minus zero point
One three five.
One three five, minus zero point.
One three five.
One three five.
Solve करिए, सॉल्व करिए, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है। इलेवन ट्वेल्व का एग्जाम नहीं चल रहा है यहाँ पर,
एक बार ऊपर वाला क्वेश्चन दिखाइए।
जो रट के उल्टी कर दी एक साल में। हाँ। Ashwin, CB1 you need to watch from recorded and you need to ask the doubts. Okay, for December attempt. So you can watch daily one class. CM1 is complete live like this. CB1 will keep class but doubts. <coughs> ठीक है, फिर बोलता है calculate the present value of 5000 due at the end of 15 years. तो दूसरा वाला में क्या करेंगे, 15 डाल देंगे और फिर क्या करेंगे, 5000 से
मल्टीप्लाई करेंगे।
calculate the constant force of interest implied by the transaction. तो V zero to fifteen is equal to e to the power minus fifteen delta. यहां से डेल्टा निकालो, करो इसको सॉल्व करो।
क्या आया?
नाइन वन
वन सेवन
यहाँ तो यही है।
वन
यहाँ तो पहले मुझसे बड़ा
क्या है
अब माइनस में डाला होगा कहीं।
तुम्हारा टी स्क्वायर
ऊपर वाला
सॉल्व तो करो उसमें नाइन में डाला था
डाला तो था।
कहाँ
I can't even
मत करो, फिजिकली करो वरना ये हो जाएगा।
Two zero zero three two zero zero three two five
ऑब्वियसली वरना कैलकुलेटर में अगर कुछ भी रॉन्ग लग गया तो उसको वापस करो, मुझे आती है। बोलो तो।
इसमें तो नहीं हो रहा है।
क्योंकि ये वो वाला सॉल्यूशन मतलब वो टी है। टी जो
क्या
ये मत लिखना।
यार यही नहीं यार।
नहीं
मैं फाइनल्स में ही ध्यान ही नहीं किया
नहीं तो वहाँ पे जनरल एक्सप्रेशन दोनों
हम पूरा इक्वेशन डालते हैं फटाफट।
बट वो तुम्हारा को पता नहीं चलेगा ना कि नाइन कहाँ डालना है फिफ्टीन कहाँ डालना है।
तो वन ज़ीरो वन ये कर लेंगे नंबर नंबर मैथ करेगा
ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव वाला में तुम नाइन डालो।
तुम्हारा कहाँ से आएगा
और इसमें तुम पहले नाइन डालो।
अरे तो ये तो ब्रेक हो गया ना ज़ीरो टू नाइन और नाइन टू फिफ्टीन।
इंटू फिफ्टीन
तुम ऐसे नहीं पहले एक जनरल एक्सप्रेशन निकालो।
ऊपर वाला
यहाँ पे लिखा हुआ है तो जनरल एक्सप्रेशन। पहले जनरल एक्सप्रेशन निकालो फिर उसमें तुम फिफ्टीन डालो।
क्योंकि वो जनरल एक्सप्रेशन तो आ गया ये।
ज़ीरो टू नाइन फिफ्टीन
ज़ीरो टू नाइन ना?
हाँ।
हाँ अब इसमें तुम फिफ्टीन डालो।
इक्वेशन में डलेगा।
हाँ तो हम वही तो किया था।
नीचे वाला में फिफ्टीन डालो। ये आया ना तुम्हारा e to power nine zero point zero six
ये आंसर वही
हाँ ये आया।
इसमें तुम फिफ्टीन डालो।
हम करने का कोशिश करेंगे।
फिर इंटू कर दो।
इसमें
फिफ्टीन बढ़ेगा ना माइनस फिफ्टीन हो जाएगा नीचे। तो ये आंसर आ रहा है ना। इंटू फाइव।
वन थ्री हाँ। Wrong wrong one three five not zero nine.
Minus zero point zero
Minus हाँ वही तो बोल रही हूँ।
यही सब खाली एक ज़ीरो
घर आ रही हूँ तुम घर चलो सब लोग। देखो ना
हाँ तुम तो अभी भी रात की दस बजे चालू।
रात को घर पे।
पहले वाले का आंसर डेल्टा कितना आ रहा है?
Zero point zero six nine.
Zero point Zero point zero six nine.
Zero six nine.
बस लास्ट वाला part, a continuous payment stream is received, present value. तो सबसे पहले प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे 11 पे और फिर 11 से 0। तो चलो चालू करो। 11 to 15, 100 e to the power minus 0.02 t exponential minus integration 11 पे लाना है टाइम टी पर जो पेमेंट हो रहा है 0.06 D S whole into D T. तो 100 आ जाएगा मेरा बाहर, हाँ कि ना?
हाँ।
11 से 15 e to the power minus point zero two t e to the power minus point zero six t minus 11 D T. Now this is equal to 100, 11 to 15 e to the power minus 0.08 t e to the power 0.66 है क्या?
हाँ।
हाँ कि ना?
हाँ।
जोर से बोलोगे हाँ।
हाँ।
इसको सॉल्व करिए। 100 e to the power 0.66 integration 11 to 15 e to the power minus point zero eight t d t. Solve करके बताइए कितना आ रहा है।
Two seventy four point seven four point seven one three three
two seventy four point seven one, जोर से। अब इसको 11 से 0 पे लाएँगे तो क्या करेंगे, जो दूसरा वाला जो एक्सप्रेशन था उसमें क्या डाल देंगे, 11। V zero to eleven निकालेंगे और मल्टीप्लाई करके आंसर निकालेंगे। चलो चालू करो। एसी कौन बंद किया है?
twenty four
ठीक है, एसी थोड़ा तेज करो यार, तुम लोग क्या टेम्परेचर कर दिए हो। <coughs> उसको 18 में करो और उसका फैन वैन थोड़ा तेज करो, एकदम गर्म लग रहा है मेरे को एकदम। फैन स्पीड भी बढ़ाओ,
हाँ।
3 है ना। चलो question number 14। 900 accumulates to 925 in 4 months. Calculate the following. The nominal rate of interest per annum convertible half yearly, the nominal rate of discount per annum convertible quarterly, the simple rate of interest per annum. 900 accumulates to 925 in 4 months. <coughs> The nominal rate of interest per annum convertible half yearly. So 901 plus I2 by 2 to the power 4 by 6, क्योंकि I2 represents what? Half year. So basically two thirds of the half year, na? In half year there are 6 months and we are asking about 4 months. So it basically is what? Two thirds of the half year. So is what?
Twenty.
925. Please solve for I2. The nominal rate of discount per annum convertible quarterly. Now once you get, so 900 डिस्काउंट है ना। 900 is what? 925 1 minus discount per annum convertible quarterly 1 minus D, hmm,
four
Four
D four by four, so it is basically four by three. हाँ हाँ
फोर बाई थ्री एक क्वार्टर एक महीना फोर मंथ्स एक क्वार्टर ही अच्छा तीन टाइम।
ठीक है। The simple rate of interest per annum, so 900 1 plus 4 by 12 into I is 925. Interesting question. Solve करिए। I2 पहले कितना आ रहा है बताइए।
zero eight three nine.
0.0839।
Three nine.
दूसरा वाला <coughs> sir please explain how four by six. एक हाफ ईयर में 4 महीना ना, तो 4 महीना क्या हो जाएगा? Two thirds of half year. 6 महीना है उसमें 4 महीना, तो four by six. Question number 13 class work है, चलो चालू करो इसके बाद।
तुम टेंशन की नहीं हो ना।
और पहले वाला भी चार थोड़ा सा इसी के लिए दिखाया था क्योंकि हमें पता था मुझे।
D four zero point four three. हम्म।
बाई थ्री
Three by three
हाँ फोर बाई थ्री ऐसे टू the power four होगा क्योंकि चार महीना का तो फोर इंटू फोर बाई फोर। बस इतना तो किया है और तो नहीं ये सब सब उसका है।
क्या बोल रहे हैं?
बस वैल्यू पुट नहीं करता है।
ये
ये करवा दो।
हम लोग को दिया ही नहीं है तो टैक्स क्वेश्चन
Unit unit sum question unit sum of money.
I can remember it.
हम आपको दे देते हैं।
हम्म।
और क्या करेंगे?
हम्म? टी स्क्वायर होगा, अगर टी स्क्वायर होगा टी माइनस थ्री, तो टी स्क्वायर माइनस थ्री स्क्वायर होगा कि टी माइनस थ्री होगा?
क्या क्या वापस
ये, ये टी स्क्वायर हो जाएगा ना, ये वाला टी,
हाँ।
और फिर टी टू थ्री है, तो टी स्क्वायर माइनस थ्री स्क्वायर होगा कि टी माइनस थ्री का होल स्क्वायर होगा?
हाँ। वो टी स्क्वायर हो जाएगा। वो टी स्क्वायर हो जाएगा। अगर तो ये फिर से ऐड करेंगे तो क्या होगा?
वो कर पीछे
नहीं हम लोग का रोल
मैंने रोल बना किया था।
वो तो वो हो गया
ठीक है,
तो
एक्सपोनेंशियल माइनस अरे फिर इंटीग्रेशन उसके बाद ये रहा।
क्वेश्चन नंबर 13 देखिएगा, हम लोग को डेल्टा टी दे दिया है, 0 टू 7, 0 टू 6, 6 टू 7 निकालना है। तो सबसे पहले इसका जनरलाइज एक्सप्रेशन निकाल लो, ठीक है, या फिर हम लोग डायरेक्टली भी कर सकते हैं। Exponential 0 to 7 0.05 plus point double zero two
Point T D
T D T, ठीक है।
D One point four nine zero three.
One point four nine zero three.
फिर हम लोग क्या करेंगे, e to the power point zero five into seven plus
Point zero zero one into forty.
Point zero one into
Point,
Zero zero one into forty nine.
zero one
फिर जीरो टू सिक्स है ना, तो उसमें क्या हो जाएगा?
Zero point
Point zero five into six plus point,
zero zero one into two thirty six.
excellent. फिर सिक्स टू सेवन में क्या करेंगे? दोनों को divide, zero to seven divide by zero to six is what? Expression कैसे बनेगा? A zero to six into A is equal to A,
Six to seven. Zero to seven.
ठीक है। चार बजे क्लास है, ठीक है, शनिवार को, अभी से ही बोल दिए।
सिक्स टू सेवन हम लोग डायरेक्टली भी
हमको लगा तुम क्लास का टाइमिंग को लेके ऐसे बनाई मुंह।
सिक्स टू सेवन डायरेक्टली भी तो निकाल सकते हैं।
क्यों निकालेंगे, क्यों निकालेंगे? वो इजी है तो ये डिफिकल्ट है।
मतलब
यहां पर खाली एक डिवाइड बटन दबाना है, डी वाई ई बटन। यहां पर present value of an annuity that is paid continuously at a rate of इतना यूनिट्स पर एनम। पहले थ्री पे निकालो, तो क्या करेंगे? तीन से दस,
thirty
thirty e to the power
minus zero point zero one
Minus zero point
minus point zero one t,
plus point zero zero one T
point zero zero one t square e to the power basically exponential minus three पे लाएंगे, टी पर जो पेमेंट हो रहा है point zero five plus point zero zero two S whole into D S whole into D T.
D.
क्या बात है, गजब। थर्टी बाहर integration three to ten e to the power minus point zero one plus point zero zero one t square e to the power minus point zero five into t minus three minus point zero zero one t square minus nine d t. Yes और नो?
yes.
Constant वाले पार्ट को बाहर ले जाइए और आंसर बताइए टाइम थ्री पे।
One sixty seven point nine one three.
पीछे से मिलाया है?
नहीं।
पहले पीछे से मिलाओ, पीछे आंसर दिया हुआ है। चलिए सॉल्व करिए इसको, मजाक का बात नहीं चल रहा है यहां पर। ओके बोलो,
One sixty seven point nine point
one sixty seven,
Point nine
nine one three one.
one sixty seven point nine one क्या? ठीक है, हाँ ठीक है, जीरो पे ले आना।
ये सर थ्री पे है, इसको जीरो।
आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे इसको सबको। आ, अभी नहीं, अभी ऐसे अंगड़ाई नहीं लेना है, पहले सॉल्व करो पूरा सबको।
Sir, sir, washroom.
Hmm, yes you can go. ये लो जी।
Sir अभी नहीं
Sir please repeat part two. Part two में क्या रिपीट करें? नॉर्मल इंटीग्रेशन ही तो कर रहे हैं पेमेंट स्ट्रीम का।